नवस्कार दोस्तों मैं मनी स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों फूड कार्पोरेशन ओफ इंडिया के बारे में मैंने बताया था कि वैकेंसी निकलने वाली है तो एक ओफिसियन नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं इसके आप अगर पर 23 फरवरी 2019 यानि कि ये जो 2019 में जो 23 फरवरी को जो रोजगार समाचार आता है उसमें ये पबलिस होगा ये बता रहा है क्या पबलिस होगा उसके बारे में ये बता रहा है कि कौन कौन से पोश्ट के लिए वैकेंसी निकलेगी तो ये जुनियर इंजिनियर के लिए है जेई के लिए है, सिविल के लिए है, इलेक्टिकल के लिए है, मेकेनिकल के लिए है, यहां पर आप देख सकते हैं, सिविल इंजिनिरिंग है, इलेक्टिकल है, मेकेनिकल है, असिस्टेंट ग्रेड के पोस्ट के लिए निकलेंगे, हिंदी है, अस्टेनो है, टाइपिस्ट है and assistant grade third के लिए कुछ फिर वेकंसी निकलेंगे general accountant technical or deposit कुछ ऐसा नाम से कोई post होगा उसके लिए निकलेगा ये वेकंसी अब बात कर लेते हैं कि कहां पर वेकंसी निकलेगी किस zone में कैसे आपको apply करना है तो उसकी बात करते हैं तो यहां पर देखें नीचे लिखा हुआ है zone wise projected vacancy are 1,999 north zone यानि कि अगर हम zone की बात करते हैं तो north zone में 199 vacancy आएगी और south zone में 540 vacancy east zone में 538 vacancy west zone में तकरीवन 735 और ये north east zone में 201 vacancy आएगे ये जो vacancy आएगे ये expected है ऐसा नहीं है कि fix है वड़ भी सकता है गड़ भी सकता है तो वो different करता उस दिन new paper में क्या छपती है 23 फरवरी को आगे यहां पर बात कर रहे हैं ये बना रहे हैं कि a candidate can apply in one zone एक ही zone में आप apply कर सकते हैं नहीं है कि north में भी अप लाई कर दिया और south में भी कर दिया हर जगा कर दिया रस हो जाएगा ना इस बज़र से एक ही zone में apply करना है बहुत सारा इनका अपना कोई logic होगा इस बज़र से एक ही zone में आप apply करेंगे एनि one of the post within the one zone लिखा हुआ है ठीक है आगे ये लिख रहे हैं कि ये जो new छपेगी employment new रोजगार समचार में आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है रोजगार समचार में 23 फरवरी को ये छपेगी यानि कि छपने के लिए दे दिया गया है जो रोजगार समचार आते हैं उसमें छपने के लिए कि 23 फरवरी को जो रोजगार समचार छपेगी उसमें ये vacancy के detail छपेगे और ये जो form apply होगी वो कब से शुरू होगी वो 22 से ही सुरू होगी यहां पे 23 दो लिखा हुआ है 23 दो से सुरू होगी और ये 25 तीन 2 हजार 19 तक इसका last date होगा तो total तक्रीबन कितने vacancy होगा है ये 2 हजार और यहां पे 500 और यहां पे 500 यानि कि ये 2 तीन हजार और अगर इसको मिला लिया जाए तो 4000 यानि कि 4000 के एवब ही vacancy होगे 4000 के एवब vacancy होगे तो काफी आप कर सकते हैं हाई है ऐसा क्योंकि FCI में बहुत कम vacancy निकलते है तो अगर 4000 vacancy निकल रही है